विभीषण पर हमेशा से ये आक्षेप आता रहा है कि घर का भेदी लंका ढाए। तो इस आक्षेप के अलावा भी विभीषण का जो चरित्र है वो बहुत महान चरित्र रहा है, जिसको हमने कहीं ना कहीं इग्नोर किया है, कहीं ना कहीं शायद हमारा ध्यान उस तरफ नहीं गया है। जो उसके चरित्र में कुछ अच्छाइयाँ रही हैं उनको लेकर मैंने ये एक कविता लिखी है कि आसान नहीं विभीषण हो जाना, पात्र अत्यंत विलक्षण हो जाना, पात्र अत्यंत विलक्षण हो जाना, तटस्थ पुरुष दर्पण हो जाना, दर्पण की तरह तटस्थ हो जाना, तटस्थ पुरुष दर्पण हो जाना, आसान नहीं विभीषण हो जाना, आसान नहीं विभीषण हो जाना। महलों में वह योगी रहता, महलों में वह योगी रहता, सुख दुख सब संभाव से सहता, सुख दुख सब संभाव से सहता, हरि दर्शन करते करते, भगवान का दर्शन करते करते। हम देखते हैं कि विभीषण का पूरे विश्व में एक ही चरित्र है, तो हम उस विभीषण पर हमेशा से ये आक्षेप आता रहा है कि घर का भेदी लंका ढाए। तो इस आक्षेप के अलावा भी विभीषण का जो चरित्र है वो बहुत महान चरित्र रहा है, जिसको हमने कहीं ना कहीं इग्नोर किया है, कहीं ना कहीं शायद हमारा ध्यान उस तरफ नहीं गया है। जो उसके चरित्र में कुछ अच्छाइयाँ रही हैं उनको लेकर मैंने ये एक कविता लिखी है कि आसान नहीं विभीषण हो जाना, पात्र अत्यंत विलक्षण हो जाना, पात्र अत्यंत विलक्षण हो जाना, तटस्थ पुरुष दर्पण हो जाना, दर्पण की तरह तटस्थ हो जाना, तटस्थ पुरुष दर्पण हो जाना, आसान नहीं विभीषण हो जाना, आसान नहीं विभीषण हो जाना। महलों में वह योगी रहता, महलों में वह योगी रहता, सुख दुख सब संभाव से सहता, सुख दुख सब संभाव से सहता, हरि दर्शन करते करते, भगवान का दर्शन करते करते। हम देखते हैं कि विभीषण का पूरे विश्व में एक ही चरित्र है, तो हम उस।